जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है success world MCQ चैनल पर। तो चलिए आज आपका Edu Teria current affairs 2022 का प्रैक्टिस सेट नंबर दो चलेगा। और ये जो Edu Teria current affairs का बुक लॉन्च हुआ है, अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है, इसमें जनवरी 2021 से लेकर जुलाई 2022 तक के करंट अफेयर्स शामिल है, जो कि आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए आज के प्रैक्टिस सेट को स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है, माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला देश का पहला राज्य हाल ही में कौन बना है? इसका सही जवाब है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र हाल ही में माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का उपयोग करके विमान की लैंडिंग कराने वाली देश की पहली एयरलाइन कंपनी कौन बनी है? इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा इंडिगो बनी है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपनी तरह की पहली जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी है? इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी महाराष्ट्र राज्य सरकार ने। सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की क्रू में शामिल होने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बन गई है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी जेसिका वॉटकिंस। याद रखना है, सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 28 अप्रैल 2022 को नई दिल्ली में Indian Building Congress IBC best infrastructure project का पुरस्कार किस संरचना को प्रदान किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए अटल टनल को। याद रखना है, इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला क्रिप्टो करेंसी बेस्ड कैफे कहाँ खोला गया है? तो ये खोला गया है भोपाल में। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देश का पहला क्रिप्टो करेंसी बेस्ड कैफे ये मध्य प्रदेश के भोपाल में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूनान के हेराकलियोन में आयोजित आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप 2022 में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय भारोत्तोलक हाल ही में कौन बनी है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी हर्षदा शरद गरुड़ बनी है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दुनिया का सबसे लंबा कांच ब्रिज कहाँ बनाया गया है? तो देखिए दुनिया का सबसे लंबा कांच ब्रिज ये बनाया गया है वियतनाम में। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। लंबाई कितनी है? तो 632 मीटर है, ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? कथन है यह टूर्नामेंट 24 अप्रैल से 3 मई तक बेंगलुरु में अलग अलग स्थानों पर आयोजित किया गया। दूसरा कथन है पदक तालिका में जैन यूनिवर्सिटी ने 20 स्वर्ण पदक के साथ शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। तो देखिए ये कथन ये कथन दोनों कथन सत्य है। चलिए तीन और चार को देखते हैं। तीसरा कथन है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी सत्रह स्वर्ण पदक के साथ दूसरे स्थान पर है। तो देखिए इसमें से ऑप्शन कौन सा सही होगा? इसका राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा। तीनों कथन सही है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, देश के पहले ग्रीनफील्ड ग्रेन आधारित इथेनॉल प्लांट का शुभारंभ बिहार के किस जिले में किया गया है? इसका सही जवाब है ये बिहार के पूर्णिया जिले में किया गया है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में डब्ल्यूटीओ के बारहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, ये जेनेवा स्विट्जरलैंड के जेनेवा में किया गया है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में क्वाड लीडर शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? इसका सही जवाब है ये आयोजन टोक्यो में किया गया। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न है, हाल ही में हुए नियुक्तियों में कौन सुमेलित है? ऑप्शन ए में है मनिक शाह त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री, जो कि बिल्कुल राइट है। राजीव कुमार भारत के पच्चीसवें मुख्य चुनाव आयुक्त है, जो कि बिल्कुल सही है। मार्कोस जूनियर ये फिलीपींस के नए राष्ट्रपति है, बिल्कुल सही है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक एवं लेखक के संबंध में कौन सुमेलित है? ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और वीवीआई प्रश्न है, इस पर स्टार लगा रहे हैं, इसको विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो देखिए इधर पुस्तक का नाम है let me say it now, इसके लेखक कौन है? राकेश मारिया, जो कि बिल्कुल सही दिया गया है। दूसरा पुस्तक है लीडर्स पॉलिटिशियन सिटीजन्स, लेखक है राशिद किदवई, बिल्कुल सही है। तीसरा पुस्तक है the struggle for police reforms in India, Prakash Singh, बिल्कुल सही दिया गया है। राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा। तीनों पुस्तक को अच्छे से देख लीजिए और इनके लेखक को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए कथन वन है रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर संस्था द्वारा यह सूचकांक जारी किया जाता है, बिल्कुल सही है। इस सूचकांक में नॉर्वे, डेनमार्क एवं स्वीडन क्रमशः पहले, दूसरे एवं तीसरे स्थान पर है, ये भी बिल्कुल सही है। इस सूचकांक में भारत की रैंकिंग पिछले साल के 142वें स्थान से गिरकर एक स्थान पर आ गई है, बिल्कुल सही है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा। कथन एक, कथन दो, कथन तीन, तीनों सही है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रारंभ की गई योजनाओं में कौन सुमेलित है? ये भी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और वीवीआई प्रश्न है, इस पर स्टार लगा रहे हैं, इसको विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो देखिए योजना है मुख्यमंत्री मितान योजना छत्तीसगढ़, बिल्कुल सही है। ई अधिगम योजना हरियाणा, लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 मध्य प्रदेश, चारा बिजाई योजना हरियाणा। इसका राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा। उपर्युक्त सभी है, ये सभी सुमेलित है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा सरकार ने किस खिलाड़ी के नाम पर पानीपत में स्टेडियम बनाने की घोषणा की है? ये भी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी नीरज चोपड़ा, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, कंचनजंगा पर्वत की चढ़ाई करने के बाद 8000 मीटर से ज़्यादा ऊंची पांच चोटियों को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? इसका सही जवाब है प्रियंका मोहिते बन गई है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वेधशाला बनाने की घोषणा किस राज्य के एसटी और एससी विकास विभाग ने की है? इस प्रश्न का सही जवाब है option D Odisha. Next question देखिए, कॉन्स फिल्म फेस्टिवल के पचहत्तरवें संस्करण में किस देश को कंट्री ऑफ ऑनर का दर्जा दिया गया? इस प्रश्न का सही जवाब है भारत, अपना भारत है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व खाद्य पुरस्कार फाउंडेशन ने विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 में किसे सम्मानित किया? इसका सही जवाब है option D doctor Cynthia Rosenzweig को सम्मानित किया। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब कहाँ खोला गया है? तो देखिए भारत का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब ये कहाँ खोला गया है? तो ये हैदराबाद में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्राजील के कैक्सियास डो सुल में हुए चौबीसवें मुख्य बधिर ओलंपिक के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए भारत ने इसमें आठ गोल्ड, एक सिल्वर, सात ब्रॉन्ज समेत कुल सोलह मेडल जीते हैं। ये बिल्कुल कथन सत्य दिया गया है। हरियाणा की दीक्षा डांगर ने गोल्फ में स्वर्ण पदक जीता, बिल्कुल सही है। सुमित दाहिया ने कुश्ती में एवं धनुष श्रीकांत ने निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीता है। तीनों ही कथन सही है। राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरे भारत नार्डिक शिखर सम्मेलन 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाग लिया। यह शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया?
इसका सही जवाब है ऑप्शन बी हो जाएगा, ये डेनमार्क के कोपनहेगन में आयोजित किया गया था। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना सेहत के तहत 100% घरों को कवर करने वाला सांबा जिला किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो देखिए इसका सही जवाब है ऑप्शन ए चला जाएगा, जम्मू कश्मीर में स्थित है सांबा जिला, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिवंगत फोटोग्राफर दानिश सिद्दीकी सहित किन भारतीय पत्रकारों को पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी, यानी कि सना इरशाद मट्टू, अदनान आबिदी और अमित दुबे, इन तीनों को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 100 अरब डॉलर सालाना आय प्राप्त करने वाली पहली भारतीय कंपनी निम्न में से कौन बन गई है? तो देखिए 100 अरब डॉलर सालाना आय प्राप्त करने वाली पहली भारतीय कंपनी कौन है? इसका सही जवाब है रिलायंस इंडस्ट्रीज। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री ने मई 2022 में उत्तर प्रदेश के रामपुर के पिटवाई में देश के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया? इसका सही जवाब है option C Mukhtar Abbas Naqvi. Option C बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे टेम्पल्टन फाउंडेशन द्वारा टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है फ्रैंक विलजेक को। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हुए निधन एवं उनके संबंधित क्षेत्र के संबंध में कौन सुमेलित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए ये व्यक्ति का नाम है शेख खलीफा बिन जायद अल नायान, जो कि यूएई के राष्ट्रपति थे, बिल्कुल सही है। ऑप्शन बी में है पंडित शिव कुमार शर्मा, ये संतूर वादक से संबंधित थे। ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखना है। Tony Brooks formula one driver बिल्कुल सही है, राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बायोगैस से चलने वाले भारत के पहले ईवी चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो देखिए बायोगैस से चलने वाले भारत के पहले ईवी चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन यह किया गया है ऑप्शन डी मुंबई शहर में। डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Spanish football league La Liga 2022 का खिताब किस टीम ने जीत लिया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, ये रियल मैड्रिड टीम ने जीता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार के किस मंत्रालय ने दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म पुनर्द्वार परियोजना शुरू की है?
तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, ये सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा शुरू की है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस कंपनी द्वारा भारत का पहला हाइड्रोजन ईंधन पर आधारित पहला स्वदेशी इलेक्ट्रिक पोत का विकास एवं निर्माण किया जाएगा? इस प्रश्न का सही जवाब है ये Cochin shipyard limited. Option A इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2022 में बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान का नाम आसानी किस देश ने रखा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा। इसका सही जवाब है ये श्रीलंका देश ने रखा है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइजर कंपनी ने एशिया के पहले वैश्विक दवा विकास केंद्र की स्थापना भारत के किस शहर में की है? इसका सही जवाब है ये भारत के चेन्नई में की है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में स्थित मांधर गांव भारत का पहला शहद वाला गांव बन गया है? इसका सही जवाब है ये महाराष्ट्र है। ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है मांधर गांव महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्तुकला के क्षेत्र में royal institute of British architects द्वारा रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है बालकृष्ण विठ्ठल दास दोषी को। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2022 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा भारतीय सेना के प्रमुख जनरल मनोज पांडे को किस पदक से सम्मानित किया गया? इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी परम विशिष्ट सेवा पदक। याद रखना है, रामनाथ कोविंद अभी राष्ट्रपति नहीं है, अभी द्रौपदी मुर्मू है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किसे विशेष बांग्ला अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी ममता बनर्जी को। ममता बनर्जी को हाल ही में विशेष बांग्ला अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई द्वारा कहाँ खुदाई के दौरान 5000 साल पुरानी आभूषण बनाने वाली फैक्ट्री की खोज की गई है? इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी राखीगढ़ में। याद रखना है, सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2022 में एप्पल कंपनी को पीछे छोड़कर कौन सी कंपनी दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है? इसका सही जवाब है option C Saudi Aramco. C इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2022 में थाईलैंड बैंकॉक में आयोजित थॉमस कप 2022 का खिताब किस देश ने फाइनल में इंडोनेशिया को थ्री शून्य से हराकर पहली बार जीता? इसका सही जवाब है ये जीता ऑप्शन ए भारत ने। ये बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स द्वारा मई 2022 में जारी दुनिया के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में किस खिलाड़ी ने पहला स्थान हासिल किया? ये भी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है।
इसका सही जवाब है ऑप्शन बी लियोन मेसी ने। याद रखना है, लियोन मेसी ने दुनिया के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में पहला स्थान हासिल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस देश को वर्ष 2022-24 के लिए association of Asian election authorities के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है भारत को। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2022 में कर्मचारियों को सुनिश्चित आय प्रदान करने के लिए पुरानी पेंशन योजना की बहाली को अधिसूचित करने वाला पहला राज्य बन गया है। तो पहला राज्य कौन बन गया है? छत्तीसगढ़ बन गया है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 से किस खेल को हटा दिया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। देखिए तीरंदाजी, निशानेबाजी, कुश्ती, ये सभी को हटा दिया गया है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य के प्रसिद्ध संगीत वाद्य यंत्र नरसिंह पेट्टई नागस्वरम को जीआई टैग दिया गया है? तो ये दिया गया है किस राज्य के प्रसिद्ध संगीत वाद्य यंत्र को? इसका सही जवाब है तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहली बार किस टीम ने इंडियन सुपर लीग ट्रॉफी का खिताब जीता है? ये भी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा। तो देखिए पहली बार किस टीम ने इंडियन सुपर लीग ट्रॉफी का खिताब जीता है? इसका सही जवाब है हैदराबाद एफसी, याद रखना है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स 2022 का आयोजन कहाँ किया गया जिसमें भारत आठवें स्थान पर रहा है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, ये दुबई यूएई में। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो आज का ये प्रैक्टिस सेट यहीं पर कंप्लीट होता है और इसका PDF Download करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, जाइए ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर जाकर आप इसका PDF बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर सेशन अच्छा लगा तो सेशन को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।